Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए टॉपिक वाइज टॉप इंपोर्टेंट प्रश्नों की सीरीज स्टार्ट की गई थी, जिसमें राजस्थान जीके के टोटल अपने 25 टॉपिक हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं। आज अपना इसमें 26 नंबर का टॉपिक है। प्रत्येक टॉपिक के 100-100 प्रश्नों की सीरीज स्टार्ट की गई थी, जिसमें आज अपना टॉपिक आता है छब्बीसवां नंबर का आभूषण एवं वेशभूषा। तो दोस्तों, आभूषण एवं वेशभूषा से संबंधित आज मैं आपके लिए टॉप 100 प्रश्न लेके आया हूं जो परीक्षा में बार-बार पूछे गए हैं, इसलिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इन प्रश्नों को दोस्तों आप रट लेना और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, बेल आइकन को दबाना, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करना। और अगर आपने पिछली क्लासें अगर नहीं देखी है तो आप प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा टॉपिक वाइज टॉप क्वेश्चन, इस नाम से वहाँ फोल्डर बना हुआ है, तो आप वहाँ जाके सारी की सारी क्लासें हैं वो जरूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न, इसमें देखिए तगड़ी क्या है। तगड़ी क्या है? तो दोस्तों आप सभी को पता होना चाहिए तगड़ी क्या है। ये एक आभूषण है। क्या है? आभूषण। कहाँ पहना जाता है? तो ये दोस्तों कमर पर पहना जाता है, ये तगड़ी आभूषण। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट सेकंड नंबर प्रश्न है, एक आभूषण जो पुरुषों द्वारा उपयोग होता है, वह आभूषण जो पुरुषों द्वारा उपयोग में लिया जाता है वो आभूषण कौन सा है? तो वो है दोस्तों मुर्किया। ये कानों में पहनी जाती है दोस्तों मुर्कियां, तो the number option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है तीन नंबर प्रश्न है, तगड़ी का उपयोग होता है। तो यहाँ पे देखिए तगड़ी का उपयोग होता है, कहाँ पर उपयोग होता है? अभी मैंने आपको बताया था कमर पर। छह नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए चार नंबर का प्रश्न है, पछेवड़ा है। पछेवड़ा क्या है? तो दोस्तों पछेवड़ा है ये मोटा सूती सोल को कहते हैं, मोटा सूती सोल, ठीक है, जो सूती सोल होता है ना मोटा, उसको बोलते हैं पछेवड़ा, ठीक है। तो इसका right answer A number option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए महिलाएं नथ धारण करती है, महिलाएं नथ धारण करती हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है नाक में। महिलाएं हैं ये नाक में नथ धारण करती है, ठीक है, तो इसका right answer the number option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नथ है वो नाक में पहनी जाती है। आगे देखिए सिक्स नंबर प्रश्न है, राजस्थान में तारा भात की ओढ़नी किस वर्ग की महिलाओं में प्रचलित है? तो ये तो सभी को पता होगा दोस्तों, तारा भात की जो ओढ़नी है ये आदिवासी महिलाओं में प्रचलित है। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए निम्न में से कौन सा राजस्थानी पगड़ी का प्रकार नहीं है? तो राजस्थानी पगड़ी का प्रकार कौन सा नहीं है? तो यहाँ पे देखिए मदील, मोठड़ा, लहरिया, चुनर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है चुनर। चुनड़ है ये दोस्तों पगड़ी का प्रकार नहीं है, ठीक है। देखिए विवाह में मोठड़े की पगड़ी, सावन में लहरिए की पगड़ी और दशहरे में मंदील की पगड़ी पहनी जाती है।
ये भी आपको इसमें याद रखना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें चूनड़ है, ये पगड़ी का प्रकार नहीं है। The number option बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, मांदलिया पहना जाता है, तो मांदलिया आभूषण है ये कहाँ पहना जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है महिलाओं के गले में पहना जाता है ये मांदलिया आभूषण। ब नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट नाइन नंबर प्रश्न है, दामना आभूषण कहाँ पहना जाता है? दामना आभूषण कहाँ पहना जाता है? तो ये दोस्तों अंगुली में पहना जाता है दामना आभूषण। छह नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से गलत युग्म की पहचान कीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे अपने को गलत युग्म की पहचान करना है। तो यहाँ पे देखिए मस्तक बोरला बिल्कुल सही है, मस्तक के ऊपर बोरला पहना जाता है, बिल्कुल सही है। गला तिमणिया यानी कि बिल्कुल सही है, गले में तिमणिया नामक आभूषण पहना जाता है। कमर गोखरू, यहाँ पे देखिए कमर का इसमें गलत दे रखा है गोखरू, गोखरू आभूषण है ये दोस्तों हाथ में पहने जाने वाला आभूषण है गोखरू, ठीक है। और कान में सुरलिया आभूषण पहना जाता है, ठीक है, ये भी इसमें सही है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा छह नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, क्योंकि इसमें यहाँ पे कमर है वो गलत दे रखा है। आगे देखिए ग्यारह नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी राजस्थानी महिलाओं की वेशभूषा नहीं है? तो राजस्थान की महिलाओं की जो वेशभूषा है वो कौन सी नहीं है? देखिए लहरिया है, बंदेज है, चुनड़ी है, पटका नहीं है दोस्तों। छह नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा पटका, ठीक है। आगे देखिए इसमें बारह नंबर का प्रश्न है, तनसुख, गदर, गाबा एवं डोडी क्या है? तनसुख, गदर, गाबा एवं डोडी क्या है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ये पुरुषों के वस्त्रों के नाम है दोस्तों, यानी कि पुरुषों के वस्त्र हैं तनसुख, गदर, गाबा एवं डोडी, याद रखना। ब नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए तेरह नंबर का प्रश्न है, नेवरी आभूषण शरीर के किस अंग पर पहना जाता है? नेवरी आभूषण है ये शरीर के किस अंग पर पहना जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों नेवरी आभूषण ये दोस्तों टखने पे पहना जाता है। कहाँ पर पहना जाता है? टखने पे, यानी कि टखना पर नेवरी नामक आभूषण है वो पहना जाता है। तो इसमें the number option सही उत्तर। नेक्स्ट है चौदह नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए तागड़ी शरीर के किस भाग पर पहनी जाती है? तागड़ी शरीर के किस भाग पर पहनी जाती है? तो ये पहनी जाती है दोस्तों कमर पर, ठीक है, कमर पर पहनी जाती है तागड़ी। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है आगे देखिए, महिलाओं की ओढ़नी पोमचा का रंग कौन सा होता है? महिलाओं की ओढ़नी पोमचा, पोमचा का रंग है वो कौन सा होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कौन सा होता है? तो वो है पीला। ब नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, पीला। ठीक है, आगे देखिए, इसमें आपने गाना तो सुना ही होगा, पीला ओढ़ पोमचा लाया। ठीक है, तो पीला है वो पोमचे का रंग होता है। ब नंबर ऑप्शन सही उत्तर। देखिए आपको सौ के सौ प्रश्न देखने हैं तभी मजा आएगा ये पूरा टॉपिक पढ़ने में आपको। ठीक है, देखिए मेमंद का आभूषण है, यानी कि मेमंद है वो कहाँ का आभूषण है? तो ये आभूषण है दोस्तों सिर का। कहाँ का आभूषण है? सिर का आभूषण है। तो इसका ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, सिर। नेक्स्ट सत्रह नंबर प्रश्न है, राजस्थान में अंगरखी या बुगतरी के ऊपर पहने जाने वाला वस्त्र है। राजस्थान में अंगरखी या बुगतरी के ऊपर पहने जाने वाला वस्त्र है तो वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों चुग्गा या चोगा। चुग्गा या चोगा। देखिए चोगा संपन्न वर्ग द्वारा अगरखी यानी कि अंगरखी के ऊपर पहने जाने वाला वस्त्र है, यह आपको इसमें याद रखना है। ठीक है, चुग्गा या चोगा, ब नंबर ऑप्शन सही उत्तर। अठारह नंबर प्रश्न है, तिलका क्या है? तिलका क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है महिलाओं का वस्त्र है तिलका। छह नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। मुसलमान स्त्रियां चूड़ीदार पजामे पर तिलका नामक एक चोगा सा पहनती है और उसके ऊपर ओढ़नी ओढ़ लेती है। ठीक है, तो ये तिलका है, ये महिलाओं का वस्त्र है। छह नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है देपाड़ा। देपाड़ा क्या है? तो ये तो सभी को पता होगा दोस्तों, भीलों की तंग धोती, भीलों की तंग धोती को देपाड़ा कहते हैं। ठीक है, आदिवासी क्षेत्रों में भीलों द्वारा पहनी जाने वाली तंग धोती को देपाड़ा कहते हैं। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, जालोर का लेटा गांव प्रसिद्ध है। तो जालोर का लेटा गांव प्रसिद्ध है किसके लिए? तो ये दोस्तों प्रसिद्ध है खेसले के लिए प्रसिद्ध है ये जालोर का लेटा गांव, लेटा गांव। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। जालोर का लेटा गांव है ये खेसले के लिए प्रसिद्ध है। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। ठीक है, ओढ़ने की मोटी सूती चादर को खेसला कहते हैं, ये भी आपको इसमें याद रखना है। आगे देखिए, कमर पर पहना जाने वाला आभूषण है। तो कमर पर कौन सा आभूषण पहना जाता है? देखिए सटका, तुलसी, हाकर, फिणी। तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा सटका। सटका आभूषण है, ये कमर पर पहने जाने वाला आभूषण है। और यहाँ पे तुलसी हाकर, तुलसी व हाकर ये गले में पहने जाने वाला आभूषण है। और यहाँ पे गले व छाती के आभूषण है ये तुलसी और हाकर। ठीक है, और जो फीणी आभूषण है ये मस्तिष्क का आभूषण है, ये आपको याद रखना है। तो कमर का आभूषण कौन सा है? सटका। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। यहाँ पे देखिए, असुमेलित युग्म है, ठीक है। तो यहाँ पे सीधा सा आपको दिख रहा होगा, देखिए क्रोधनी यानी कि ये करदनी है, करदनी आभूषण है, ये कमर में पहने जाने वाला आभूषण है, बिल्कुल सही है। गोखरू हाथ में पहने जाने वाला आभूषण है, बिल्कुल सही है। झेला है, ये कान में पहने जाने वाला आभूषण है, बिल्कुल सही है। मांदलिया यहाँ पे मस्तिष्क है, वो गलत दे रखा है। मांदलिया आभूषण है, ये गले का आभूषण है। कहाँ का आभूषण है? गला का। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा छह नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, क्योंकि ये यहाँ पे असुमेलित दे रखा है। तेईस नंबर प्रश्न है, कांठला गले का आभूषण संबंधित है। कांठला गले का आभूषण संबंधित है, तो ये संबंधित है दोस्तों बच्चों से। किससे? बच्चों से। देखिए नार का नख, बचला बाला का टक्का, सूरज चांद यानी कि चांदी की टिक्कियां, सॉरी चांदी की टिकड़ियां बांधकर बनाया गया रक्षा कवच, जिसे बच्चे हैं वो गले में पहनते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये कांठला है। अपन देखे होगा जब छोटा बच्चा होता है तो उसमें अपन कोई सिक्का वगैरह कुछ गले में पहनाते हैं तो उसको बोलते हैं काठला, ठीक है। तो ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, चोल पटोरी, चोल पटोरी, चोरलो व निचोल किसके प्रकार हैं? तो ये किसके प्रकार हैं? तो ये प्रकार हैं दोस्तों साड़ियों के। किसके प्रकार हैं? साड़ियों के प्रकार हैं। चोल पटोरी, चोरलो व निचोल साड़ियों के प्रकार हैं, ठीक है। तो ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। पच्चीस नंबर प्रश्न है, आदिवासी महिलाओं की पांव की पिंजड़ियां किस धातु की होती है? आदिवासी महिलाओं की पांव की पिंजड़ियां किस धातु की होती है? तो ये होती है दोस्तों कौन सी धातु की? तो ये है पीतल की धातु की, ठीक है। छह नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा पीतल की धातु, ठीक है। आगे देखिए इसमें छब्बीस नंबर प्रश्न, सामेला है। सामेला किसको बोलते हैं? सामेला दोस्तों वधु पक्ष द्वारा वर पक्ष का स्वागत, वधु पक्ष द्वारा वर पक्ष का स्वागत करना सामेला कहलाता है। तो इसमें छह नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है नवरत्न आभूषण है। तो दोस्तों नवरत्न आभूषण है, यह आभूषण दोस्तों बाजू का है। किसका आभूषण है? बाजू का, ठीक है। देखिए बाजूबंद, कातरिया, कड़ा, नवरत्न, ठड, अनंत बाजू के अब आभूषण है ये, ठीक है। तो ये हाथ में पहने जाने वाला आभूषण है ये नवरत्न, ठीक है। तो बाजू, बाजू में, ठीक है। The number option सही उत्तर। आगे देखिए लौंग और लटकन आभूषण है। लौंग और लटकन आभूषण है, तो ये दोस्तों नाक के आभूषण है। किसके आभूषण है? नाक के आभूषण है लौंग और लटकन। देखिए नथ, चुन्नी, लौंग और लटकन ये नाक के आभूषण है। बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा।
उनतीस नंबर प्रश्न है, निम्न में से आभूषणों का शरीर के ऊपर से नीचे की ओर कौन सा क्रम सही है? तो कौन सा क्रम है वो इसमें सही है, वो अपने को इसमें बताना है। देखिए यहाँ पे रखड़ी, सुरलिया, चूनी, रखत, बजंटी, गोखरू, अरसी और हीरानामी। ये दोस्तों ऊपर से लेके नीचे की तरफ रखड़ी है वो कहाँ पर पहनी जाती है? तो दोस्तों आप सभी को पता है सिर के ऊपर। तो यहाँ पे देखिए ऊपर से लेके नीचे की तरफ सही क्रम यही है, रखड़ी, सुरलिया, चूनी, रखन, बजंटी, गोखरू, अरसी, हीरानामी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बे नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए इसमें तीस नंबर प्रश्न है, मदील पहनी जाती है, मदील पहनी जाती है तो दोस्तों ये सर पर पहनी जाती है मदील। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। मदील है वो एक प्रकार की पगड़ी है जिसे दस जिसे दशहरे के अवसर पर पहना जाता है। आगे देखिए इसमें इकतीस नंबर प्रश्न है, पंवरी कहलाती है। पंवरी किसको बोलते हैं? तो दोस्तों दुल्हन की जो ओढ़नी होती है उसको बोलते हैं पंवरी। क्या बोलते हैं? पंवरी। बे नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए लुगड़ा एक प्रकार का है। तो दोस्तों लुगड़ा एक प्रकार का क्या है? तो ये ओढ़नी है एक प्रकार की, एक प्रकार की ओढ़, सॉरी घाघरे पे हो गया, ओढ़नी है एक प्रकार की लुगड़ा, ठीक है। और ये कहाँ का प्रसिद्ध है? तो दोस्तों सीकर जिले के अंदर एक पाटोदा गांव है, वहाँ का प्रसिद्ध है ये लुगड़ा, ठीक है, ये ओढ़नी है। तो इसमें छह नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए इसमें रमजोल आभूषण मध्यकालीन मारवाड़ में शरीर के किस भाग से संबंधित है? तो रमजोल नामक आभूषण है, ये शरीर के कौन से भाग में पहने जाने वाला आभूषण है? तो वो है पैर में, ठीक है। छह नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, पैर। आगे देखिए इसमें चौंतीस नंबर प्रश्न है, झेला, जमेला, पीपल पत, पीपल पन्ना, अंगोटिया शरीर के किस अंग के आभूषण है? झेला, जमेला, पीपल पन्ना, अंगूठिया शरीर के किस अंग का आभूषण है? तो ये आभूषण है दोस्तों कौन से अंग का? तो ये कान का आभूषण है। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें पैंतीस नंबर प्रश्न है, पछेवड़ा संबंधित है। तो पछेवड़ा है ये किससे संबंधित है? ये संबंधित है दोस्तों परिधान से। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, परिधान। नेक्स्ट है, खोयतू वस्त्र संबंधित है। तो देखिए यहाँ पे खोयतू वस्त्र है वो संबंधित है, तो किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है दोस्तों भील जनजाति से, भील जनजाति से संबंधित है खोयतू वस्त्र। बे नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, मेवाड़ महाराणा के पगड़ी बांधने वाला व्यक्ति कहलाता है। मेवाड़ महाराणा के पगड़ी बांधने वाला व्यक्ति कहलाता है, तो वो, वो क्या कहलाता है?
वो कहलाता है दोस्तों छापदार। क्या कहलाता है? छापदार। छह नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, छापदार। ठीक है, आगे देखिए, निम्न में से कौन सा राजस्थान में स्त्रियों द्वारा गले में पहने जाने वाला आभूषण नहीं है? निम्न में से कौन सा राजस्थान में स्त्रियों द्वारा गले में पहने जाने वाला आभूषण नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें कौन सा? तो वो है ओगनिया। ओगनिया ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ओगनिया। आगे देखिए, सूट की साड़ियाँ के लिए प्रसिद्ध है। तो दोस्तों सूट की साड़ियाँ हैं वो कहाँ की प्रसिद्ध है? सूट की साड़ियाँ, तो ये है सवाई माधोपुर की प्रसिद्ध है सूट की साड़ियाँ। The number option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, नांदना नामक लहंगे का प्रचलन है। नांदना नामक लहंगे का प्रचलन है, तो ये दोस्तों आदिवासियों में प्रचलित है ये नांदना नामक लहंगे का प्रचलन। देखिए, आदिवासियों द्वारा प्रयुक्त होने वाला स्त्रियों का सबसे प्राचीनतम वस्त्र नांदना है। ये एक प्रकार का लहंगा होता है जो नीले रंग की छींट से बनता है। बे नंबर ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, अभी मैंने आपको बताया था ये कि सीकर का पाटोदा गांव प्रसिद्ध है, किसके लिए प्रसिद्ध है? तो दोस्तों ये लुगड़ों के लिए प्रसिद्ध है। ठीक है, और ये क्या है लुगड़ो? तो ये एक प्रकार की ओढ़नी है। क्या है? एक प्रकार की ओढ़नी। और दोस्तों यहाँ पर क्या होता है कि बंदेज का काम होता है ओढ़नी के अंदर, ठीक है, और इसलिए उसको लुगड़ा बोलते हैं। तो लुगड़ा अधिक प्रचलित है शेखावाटी में, और सीकर का जो पाटोदा गांव है वो इसके लिए प्रसिद्ध है। बे नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, बारी आभूषण पहना जाता है। तो बारी आभूषण पहना जाता है, यह आभूषण पहना जाता है दोस्तों नाक में। कहाँ पर पहना जाता है? नाक में। बे नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्न में से कौन सा वस्त्र राजस्थान में प्रतिष्ठा का सूचक माना जाता है? तो निम्न में से कौन सा वस्त्र राजस्थान में प्रतिष्ठा का सूचक माना जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वह है इसमें पगड़ी का। ठीक है, तो इसका राइट आंसर छह नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, पगड़ी। ठीक है, आगे देखिए, इसमें चौवालीस नंबर प्रश्न है, चूप नामक आभूषण का संबंध है। तो चूप नामक आभूषण का संबंध है वो किससे है? तो वो है दोस्तों किससे? दांत से है, दांत। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चूप नामक आभूषण है ये दांत में पहना जाता है। और एक आभूषण और है जिसका नाम है रखन। ठीक है, क्या नाम है? रखन। ये दोनों आभूषण है ये दोस्तों दांत में पहने जाने वाले आभूषण है। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। पैंतालीस नंबर प्रश्न है, पुरुषों द्वारा पहने जाने वाला आभूषण निम्न में से कौन सा है? तो पुरुषों द्वारा पहने जाने वाला आभूषण निम्न में से कौन सा है? तो वो है दोस्तों मुर्कियां। ठीक है, जो कानों में पहनी जाती है। बे नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, लौंग आभूषण कहाँ पहना जाता है? तो लौंग आभूषण है ये कान में पहने जाता है। कहाँ पर पहना जाता है? कान में। ठीक है, तो the number option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और, और कौन कौन से कान के आभूषण हैं? तो देखिए टॉम्स, टिमणिया, टोटी, पीपल पत्र, लूंग, बाड़ी, ये सारे हैं ये दोस्तों कान में पहने जाने वाले आभूषण हैं। ठीक है, याद रखना है आपको। आगे देखिए सैंतालीस नंबर प्रश्न है, शरीर के किस अंग पर राजस्थान की महिलाएं गोखरू पहनती हैं? तो गोखरू कहाँ पर है? तो कलाई पर पहने, पहनती हैं ये, तो इसमें छह नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, कलाई। ठीक है, आगे देखिए निम्नांकित में से कौन सा आभूषण कान पर पहना जाता है? तो कौन सा आभूषण है वो कान पर पहना जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, मैंने अभी आपको बताया था टोटी, टोटी नामक आभूषण है ये कान पर पहना जाता है। छह नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए राजस्थान के संदर्भ में पीला पोमचा है, तो पीला पोमचा तो ये क्या है? तो ये दोस्तों कपड़ा है, पीला पोमचा। छह नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए अमर शाही किसका नाम है? तो यहाँ पे देखिए अमर शाही है, ये किसका नाम है? तो ये नाम है दोस्तों पगड़ी का। तो इसमें the number option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, पगड़ी। आगे देखिए इक्यावन नंबर प्रश्न है, चंपाकली आभूषण शरीर के किस अंग पर पहना जाता है? चंपाकली आभूषण शरीर के किस अंग पर पहना जाता है? तो ये पहना जाता है दोस्तों गर्दन पर। ठीक है, गर्दन पर पहना जाता है ये आभूषण, यानी कि गले में पहना जाता है। ठीक है, तो इसमें the number option सही उत्तर। मेमंद आभूषण पहना जाता है कहाँ पर? सिर पर पहना जाता है मेमंद आभूषण। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। तिरपन नंबर प्रश्न है, सुमेलित करना है। यहाँ पे देखिए सिर के अंग और आभूषण दे रखा है। यहाँ पे कणकती, कणकती आभूषण है वो दोस्तों कमर पर पहना जाता है। सीधा सा सबसे पहले मैं आपको बता दूं, सिर पर आभूषण है वो मेमंद पहना जाता है, मैंने अभी आपको बताया। ठीक है, अब बच गए अपने पास रिमजोल और हंसली। तो यहाँ पे देखिए गले के अंदर जो आभूषण पहना जाता है वो है हंसली। ठीक है, और पैर पर जो आभूषण पहना जाता है वो उसका नाम है रिमजोल। ठीक है, दोबारा देखिए, सिर पर आभूषण मेमंद, गले में हंसली, कमर पर कणकती और पैर पर रिमजोल आभूषण पहना जाता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा चार तीन एक दो। तो चार तीन एक दो किस में है? यहाँ पे देखिए चार तीन एक दो, the number option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए तिमणिया पहना जाता है, तो दोस्तों तिमणिया नामक आभूषण है ये पहना जाता है, किस पर पहना जाता है? तो ये महिलाओं द्वारा गले पर पहना जाता है, ये तिमणिया नामक आभूषण महिलाओं द्वारा गले पर। तो इसमें ब नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें कंदोरा नामक आभूषण पहना जाता है, कंदोरा नामक आभूषण पहना जाता है, तो ये दोस्तों कमर पर पहना जाने वाला आभूषण है कंदोरा। ठीक है, ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए शीशफूल नामक आभूषण शरीर के किस अंग पर पहना जाता है?
शीशफूल नामक आभूषण शरीर के किस अंग पर पहना जाता है? तो ये सिर पर पहना जाता है। छह नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, शीशफूल सिर पर पहना जाता है। सत्तावन नंबर प्रश्न है, निम्न में से माथे पर बांधने वाला आभूषण कौन सा है? तो माथे पर आप बांधने वाला आभूषण है वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों इसमें रखड़ी। रखड़ी है, रखड़ी आभूषण है वो दोस्तों सिर पर पहना जाने वाला आभूषण है। तो इसमें द नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, चंपाकली आभूषण शरीर के किस अंग पर पहना जाता है? चंपाकली आभूषण शरीर के किस अंग पर पहना जाता है? तो ये पहना जाता है दोस्तों गर्दन पर। ठीक है, छह नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, गर्दन पर पहना जाता है। ठीक है, आगे देखिए इसमें 59 नंबर प्रश्न है, मांदलिया पहना जाता है। मांदलिया पहना जाता है तो ये गले पर पहना जाता है मांदलिया। छह नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, कंदोरा आभूषण पहना जाता है। कंदोरा आभूषण पहना जाता है तो ये पहना जाता है दोस्तों कहाँ पर? तो ये कमर में पहने जाने वाला आभूषण है। द नंबर ऑप्शन सही उत्तर। देखिए यहाँ पे सुरलिया एक आभूषण है जिसे पहना जाता है, तो कहाँ पर? तो सीधा सा है, आप सभी को पता होगा, कान में पहने जाने वाला आभूषण है ये सुरलिया। तो इसका राइट आंसर ब नंबर। आगे देखिए, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड दे रखा है, मिलान करना है। ठीक है, देखिए तीन ही दे रखे हैं इसमें। सूची फर्स्ट में कपड़े या गहने और सूची सेकंड में अन्य नाम या प्रकार। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए ताराभात, ताराभात की तो दोस्तों ओढ़नी होती है। क्या होती है? ओढ़नी। और अंगरखी है ये दोस्तों बुगतरी होती है। और फलिया है ये दोस्तों क्या होती है? तो ये पगड़ी। ठीक है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तीन एक दो, तीन एक दो। तो इस प्रश्न का राइट आंसर छह नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए तिरसठ नंबर प्रश्न है, जेला, झमेला, पीपल पत्र, पीपल, पीपल पत्रा, अंगूठिया किस अंग के आभूषण है? तो ये प्रश्न रिपीट हुआ है, तो ये कान के आभूषण है। ब नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। चौसठ नंबर प्रश्न है, पुरुषों द्वारा पहने जाने वाला आभूषण है तो वो कौन सा है? वो है दोस्तों अंगरखी, चोगा, अचकन। तो इसका राइट आंसर the number option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, आदिवासी स्त्रियों का वस्त्र है, आदिवासी स्त्रियों का वस्त्र है तो वो कौन सा है? देखिए यहाँ पे जामसाई साड़ी, नांदना, कटकी, ये तीनों हैं, ये आदिवासियों स्त्रियों के वस्त्र हैं। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, द नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है बलैया, बल्लिया। ठीक है, ये प्रश्न परीक्षा में पूछा जा चुका है। बल्लिया आभूषण कहाँ पहना जाता है? कहाँ पर पहना जाता है? तो ये हाथों में पहने जाने वाला आभूषण है बल्लिया। ठीक है, आप कान में मत कर देना, ब नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, भील जनजाति में कछाबू कौन पहनता है? भील जनजाति में कछाबू कौन पहनता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कछाबू है। ये कौन पहनता है? तो ये महिलाएं पहनती है। द नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, आदिवासी स्त्रियों द्वारा पहना जाने वाला वस्त्र है, तो वो कौन सा है? यहाँ पे देखिए लुगड़ा, रेनसाई, चुनर, ये तीनों वस्त्र हैं, ये आदिवासी स्त्रियों द्वारा पहने जाने वाले वस्त्र हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। द नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा आभूषण गर्दन में पहना जाता है परंतु नेकलेस से बड़ा और भारी होता है? तो वो कौन सा आभूषण है जो गर्दन में पहना जाता है परंतु नेक-, नेकलेस से बड़ा और भारी होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है टुस्सी। क्या है? टुस्सी। तो इसमें ब नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, बिरजेश, ये बिरजस या ब्रिजेश वस्त्र है, तो ये दोस्तों क्या है? तो ये पुरुषों का कमर के नीचे का जो वस्त्र होता है, ये एक प्रकार की पैंट की तरह होती है, ऊपर से थोड़ी सी चौड़ी होती है और नीचे से सकड़ी होती है। ब्रजेश जोधपुर की ब्रजेश है वो प्रसिद्ध है। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर इसका हो जाएगा। इकहत्तर नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए किस वस्त्र का संबंध पुरुषों से नहीं है? तो यानी कि कौन सा वस्त्र है उसका संबंध है वो पुरुषों से नहीं है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है नानड़ा। ठीक है, तो इसमें छह नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, एरंग पत्तों संबंधित है, तो ये एरंग पत्तों संबंधित है, किससे संबंधित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है स्त्रियों के कान का आभूषण है ये एरंग पत्तों। ठीक है, तो इसका राइट आंसर छह नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, स्वाबलको, तो ये स्वाबलको है क्या? तो देखिए स्वाबलको है ये स्त्रियों के सिर का आभूषण है, स्त्रियों के सिर का आभूषण है। द नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे देखिए, कोपीन है, तो ये कोपीन है ये क्या है? तो ये दोस्तों सन्यासियों द्वारा पहने जाने वाला विशेष प्रकार का लंगोट है, वो है दोस्तों कोपीन। सन्यासियों द्वारा पहने जाने वाला विशेष प्रकार का लंगोट है वो है कोपीन। द नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए पिचहत्तर नंबर प्रश्न है, दामना है, तो यहाँ पे देखिए दामना है क्या है? तो हाथ अंगुली का एक आभूषण, हाथ अंगुली का एक आभूषण है दामड़ा। ठीक है, तो इसका ब नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें दांतिया है, तो दांतिया क्या है?
दांतिया है क्या है? तो पुरुषों की दाढ़ी के लिए कपड़ा, पुरुषों की दाढ़ी के लिए जो कपड़ा होता है उसको बोलते हैं दांतिया। ठीक है, तो इसमें छह नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, फालियो, गुमालो, लपेटो, अमलो आदि नाम है। फालियो, गुमालो, लपेटो, अमलो आदि नाम है, तो ये किसके नाम है? तो ये दोस्तों पगड़ी के नाम है। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा इसमें बे नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है फोलरी नामक आभूषण। यहाँ पे देखिए अठहत्तर नंबर प्रश्न है, फोलरी आभूषण है, तो ये फोलरी नामक आभूषण है ये कहाँ पहना जाता है? तो ये महिलाओं के पैर की अंगुली का आभूषण है, फोलरी नामक आभूषण है। ठीक है, तो इसका द नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें नरमुखा आभूषण है, तो यहाँ पे देखिए नरमुखा आभूषण है, तो ये दोस्तों हाथ का आभूषण है नरमुखा। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, नरमुखा आभूषण हाथ का आभूषण है। आगे देखिए अंगरखी को यह भी कहते हैं, तो यहाँ पे देखिए अंगरखी को यह भी कहते हैं, क्या कहते हैं? बुगतरी। क्या बोलते हैं? बुगतरी। सौ नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, बुगतरी। आगे देखिए 81 नंबर प्रश्न है, पावली भात की ओढ़नी कहलाती है। तो यहाँ पे पावली भात की ओढ़नी है वो क्या कहलाती है? तो वो कहलाती है दोस्तों कटकी। क्या कहलाती है? कटकी। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें 82 नंबर प्रश्न है, तारा भात की ओढ़नी सबसे लोकप्रिय ओढ़नी मानी जाती है। तो ये जो तारा भात की ओढ़नी है ये किसके द्वारा पहनी जाती है? तो ये है आदिवासी महिलाओं द्वारा। तो इसमें छह नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए इसमें 83 नंबर प्रश्न है, समुद्र लहर का पोमचा व ओढ़नी प्रसिद्ध है। समुद्र लहर का पोमचा व ओढ़नी प्रसिद्ध है, तो ये प्रसिद्ध है दोस्तों इसमें जयपुर की। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, कमर पर बांधे जाने वाला वस्त्र जिसमें कटार रखी जाती थी कहलाता था। कमर पर बांधे जाने वाला वस्त्र जिसमें कटार रखी जाती थी कहलाता था। तो दोस्तों वो क्या कहलाता था? वो पटका कहलाता था। पटका, फटका नहीं पटका। तो इसमें the number option बिल्कुल सही उत्तर। पिचासी नंबर प्रश्न है, राज्य में विवाह के अवसर पर पहने जाने वाली पगड़ी कहलाती है। राज्य में विवाह के अवसर पर पहने जाने वाली पगड़ी कहलाती है, तो वो क्या कहलाती है? वो दोस्तों मीठड़ी की पगड़ी कहलाती है। किसकी? मीठड़ी की पगड़ी। तो ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राज्य में पोमचा प्रसिद्ध है, तो राज्य में पोमचा प्रसिद्ध है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें जयपुर का प्रसिद्ध है पोमचा। तो इसमें the number का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, विधवा महिलाओं द्वारा ओढ़े जाने वाली काले रंग की ओढ़नी कहलाती है। विधवा महिलाओं द्वारा ओढ़े जाने वाली काले रंग की ओढ़नी कहलाती है, तो वो क्या कहलाती है? तो वो है चीड़ का पोमचा कहलाती है। चीड़ का पोमचा, ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, चीड़ का पोमचा। आगे देखिए, राज्य में दशहरा, इसमें देखिए 88 नंबर प्रश्न है, राज्य में दशहरा के अवसर पर पहने जाने वाली पगड़ी है तो वो कौन सी है? तो वो है दोस्तों मदील। मदील जो पगड़ी है ये दशहरे के अवसर पर पहनी जाती है। ब नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 89 नंबर प्रश्न है, कछाबू वस्त्र पहना जाता है। तो यहाँ पे देखिए कछाबू वस्त्र पहना जाता है तो ये आदिवासियों महिलाओं द्वारा पहना जाता है ये वस्त्र, तो इसमें ब नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है नब्बे नंबर प्रश्न है, राज्य में साफे के लिए प्रसिद्ध शहर है। तो राज्य में साफे के लिए प्रसिद्ध शहर कौन सा है? तो वह है जोधपुर। जोधपुर का जो साफा है वो दोस्तों बहुत ही अच्छा होता है, ठीक है। तो इसमें छह नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, केरी भात की ओढ़नी, लहर भात की ओढ़नी, तारा भात की ओढ़नी, ज्वार भात की ओढ़नी का प्रचलन है, तो ये किसमें है? तो मैंने आपको बताया दोस्तों ये आदिवासियों महिलाओं में ये प्रसिद्ध है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आदिवासियों की महिलाओं के अंदर ये प्रसिद्ध है, तो इसमें छः नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। 92 नंबर प्रश्न है, बुगतरी वस्त्र क्या है? यहाँ पे देखिए बुगतरी सॉरी बुखतरी वस्त्र है वो क्या है? तो ये देखिए ग्रामीण क्षेत्रों में पुरुषों के शरीर के जो ऊपरी भाग में पहने जाने वाला वस्त्र होता है, ठीक है, यानी कि ग्रामीण क्षेत्रों में पुरुषों के ऊपर ऊपरी भाग में पहने जाने वाला वस्त्र है उसको बोलते हैं बुगतरी। तो इसमें ब नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए 93 नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए उदेश शाही, अमर शाही, विजय शाही, शाहजहानी, ये सब हैं, ये क्या है? तो ये राजस्थान की पगड़ियों की शैलियाँ हैं, यानी कि राजस्थानी पगड़ियों की शैलियाँ। ब नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए निम्न में से कौन सा सुहाग का प्रतीक है? तो सुहाग का प्रतीक है वो कौन सा है? तो वो है देखिए बोरल, राखड़ी, टीका, ये सभी हैं, ये सुहाग का प्रतीक है। The number का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए मुर्किया शरीर के कौन से भाग का आभूषण है? मुर्किया शरीर के कौन से भाग का आभूषण है? तो ये कान का आभूषण है मुर्किया। ब नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए निम्न में से हाथ के अंगूठे में पहने जाने वाली अंगूठी को क्या कहते हैं? हाथ के अंगूठे में पहने जाने वाली अंगूठी को क्या कहते हैं? तो उसको बोलते हैं दोस्तों क्या?
उसको बोलते हैं अरसी। क्या बोलते हैं? अरसी। ब नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा अरसी। नेक्स्ट है, राजस्थान में पैरों की अंगुलियों में पहने जाने वाला आभूषण है। राजस्थान में पैरों की अंगुलियों में पहने जाने वाला आभूषण है तो वो आभूषण दोस्तों कौन सा है? बिछिया। छह नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा बिछिया। आगे देखिए, राजस्थान में पुरुषों के आभूषण है तो पुरुषों के आभूषण है वो कौन सा है? तो वो है इसमें देखिए चैन, कड़ी, सॉरी चैन, कड़ा और मुर्कियाँ, ये तीनों है। ये दोस्तों राजस्थान में पुरुषों के आभूषण हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये सभी। द नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, टड्डा क्या है? तो यहाँ पे देखिए टड्डा है वो क्या है? तो ये कड़ा है। क्या है? कड़ा। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, कांचली का प्रयोग स्त्रियों द्वारा किया जाता है, तो कांचली का प्रयोग किसके द्वारा किया जाता है? स्त्रियों के द्वारा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कहाँ पर? तो ये किया जाता है दोस्तों शरीर के ऊपरी हिस्से में कुर्ती के समान। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा छह नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों ये मैंने आज आपको जो राजस्थान में आभूषण एवं वेशभूषा से संबंधित सौ प्रश्न है वो करवा दिए हैं। आज अपना छब्बीसवां नंबर का टॉपिक है वो कंप्लीट हो चुका है। अगर आपने पिछले 25 टॉपिक अगर नहीं देखे हैं तो आप प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा, टॉपिक वाइज टॉप क्वेश्चन नाम से फोल्डर मिल जाएगा, तो आप वहाँ जाके पिछले 25 क्लासें हैं वो ज़रूर देखें। और आपको अगर कोई भी टॉपिक सर्च करना हो यूट्यूब में तो दोस्तों यूट्यूब के सर्च के ऑप्शन में जाके वहाँ पे टॉपिक का नाम लिखें और उसके साथ में Aaradhya RAS Academy ज़रूर लिखें, तो आपको Aaradhya RAS Academy के टॉप इंपॉर्टेंट प्रश्न है वो ज़रूर मिल जाएंगे। और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।